नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार। मैं हूं हर्ष शर्मा और हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी अंकुर जी। पिछले कुछ वक्त से जो बेसिकली कार बायर्स हैं वो सेफ्टी को लेकर, कार सेफ्टी को लेकर ज़्यादा सजग हुए हैं। पहले कार का कलर, उसके फीचर, उसकी माइलेज देखी जाती थी, लेकिन अब सेफ्टी को लेकर भी गाड़ी का चयन किया जाता है और इसी के चलते सरकार भी कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाने जा रही है। एक अक्टूबर से सरकार कुछ महत्वपूर्ण कदम क्या उठाने जा रही है, इसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। अंकुर जी, सबसे पहला मेरा सवाल है, पहले था global new car assessment programme हुआ करता था जो कि विदेश के हिसाब से होता था, अब एक अक्टूबर से क्या नियम बदलने जा रहे हैं?
देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट मंत्रालय ने एक बड़ा फैसला किया है। बड़ा फैसला ये है कि एक अक्टूबर के बाद जो कारों की टेस्टिंग होगी, जो क्रैश टेस्टिंग होगी, साथ ही जो सेफ्टी नियम होंगे वो भारत के स्टैंडर्ड से होंगे। अभी तक होता क्या था कि हाँ, जितने भी कार निर्माता कंपनीज थी वो अपनी गाड़ियों को ब्रिटेन में भेजती थी और वहाँ पे उनकी टेस्टिंग होती थी, उनके सेफ्टी मेजर्स चेक किए जाते थे कि क्या ये ड्राइव के लिए सेफ़ है कार नहीं है, फिर रेटिंग दी जाती थी।
हम्म,
लेकिन अब भारत सरकार ने ये फैसला किया है कि चूँकि भारत एक डिफरेंट जियोग्राफी का कंट्री है, भारत में डिफरेंट टाइप की समस्या है और लोग जो ड्राइविंग करते हैं भारत में वो विदेश में जो ड्राइविंग करते हैं लोग उनसे अलग है।
जी जी
तो जब ड्राइविंग का तरीका अलग है, पैटर्न अलग है, सड़कें अलग है, लोगों का व्यवहार अलग है और कारों की जो टक्कर होती है या जो एक्सीडेंट होते हैं वो भी बिल्कुल अलग है, तो क्यों ना फिर भारत के हिसाब से सेफ्टी मानक तय किए जाएं, तो उसके आधार पर रेटिंग दी जाए।
हम्म
तो यही वजह है कि ट्रांसपोर्ट मंत्रालय ने एक प्रस्ताव तैयार किया था जिसको अब एक अक्टूबर से लागू किया जाएगा।
जी
इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा भारतीय कंपनियों को कि उनका एक खर्चा बचेगा बाहर टेस्ट कराने का, साथ ही उन्हें ये पता चलेगा कि भारत के जो रोड में जो हादसे होते हैं वो कितने डिफरेंट होते हैं विदेशों से और कैसे हम अपनी गाड़ियों को ज़्यादा बेहतर बनाए बनाए जा सके।
हम्म हम्म जी जी इसलिए भारत सरकार ने बेसिकली इसका नाम भी ये दिया है कि Bharat new car assessment programme. पहले ग्लोबल होता था, ग्लोबल की जगह पर Bharat new car assessment programme इसका नाम दिया है। अच्छा अंकुर जी, ये चीज़ बताइए, इसके लिए किस तरह के पैरामीटर्स तय किए गए हैं? भाई कुछ तो स्टैंडर्ड्स होंगे कि ये ये चीज़ों का आकलन किया जाएगा।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी हम किसी कार की टेस्टिंग करते हैं तो उसमें ये देखा जाता है कि जो एडल्ट उसमें बैठे हैं पैसेंजर, उनकी सेफ्टी कितनी है।
जी हम्म
अगर एक्सीडेंट होता है, जो क्रैश टेस्टिंग होती है आमतौर पर, उसमें देखते हैं कि जो अंदर लोग बैठे हैं सीट बेल्ट लगा के, उन्हें कितनी चोटें गंभीर लग सकती हैं या नहीं लग सकती।
जी ठीक है।
दूसरा फिर होता है कि जो उसमें बच्चे हैं, सबसे पहले देखा जाता है कि जो ड्राइवर हैं उसको कितनी चोट लग सकती है और फिर जो पैसेंजर है उनमें ख़ासतौर पे बच्चे, उनको कितनी ज़्यादा चोट लग सकती है, तो ये देखा जाता है।
हम्म हम्म जी जी
तीसरी बात ये है कि अगर दुर्घटना हो या दुर्घटना से पहले जो पैसेंजर हैं उनके बैठने की जगह, उनका बूट स्पेस, उनमें अगर कोई गाड़ी क्रैश होने के बाद एक्सीडेंट हो जाता है तो उसमें से कितनी आसानी से पैसेंजर को बाहर निकाला जा सकता है या नहीं, इन चीज़ों को देखा जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो विदेश में जो आमतौर आमतौर पे जो कोलिजन होते हैं या जो टक्कर होती है वो आमने सामने की होती है, लेकिन भारत में आमतौर पे ये देखा गया है कि आमने सामने भी गाड़ियाँ टकराती है, लेकिन साइड से भी गाड़ी टकरा जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ पे सड़कें उतनी बड़ी नहीं है जितनी विदेशों में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भारत में जो रोड एक्सीडेंट के तरीके हैं वो विदेशों से ज़्यादा डिफरेंट है।
हम्म।
तो यही वजह थी कि ट्रांसपोर्ट मंत्रालय को या भारत सरकार को ये लगता था कि कहीं ना कहीं हमें ऐसे स्टैंडर्ड सेफ्टी के लाने ज़रूरी है और उन कंपनियों को पता चलेगा। बेसिकली कि देखिए, इससे फीडबैक भी मिलेगी। अगर भारत में टेस्टिंग होगी सेफ्टी की तो वो कहीं ना कहीं वो जो आ, उनकी जो फीडबैक होगा वो ऑटो कंपनी के पास जाएगा और ऑटो कंपनी भारत के रोड के हिसाब से, भारत की जो ये सिस्टम के हिसाब से समझ पाएंगी कि हमें और क्या-क्या सेफ्टी नए फीचर्स ऐड करने चाहिए और किन फीचर्स की ज़रूरत भी नहीं है वो भी हमें हटा देने चाहिए।
हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी, क्योंकि हमने पीछे देखा था कि मारुति ने साफ तौर पे बोला था कि हम लोग ग्लोबल जो न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम है उसको नहीं मानते। मारुति ने पहले भी अपने तौर पर अपने बयान पे दे चुका है इस तरह के बयान कि वो इस तरह के इंटरनेशनल नियम को जो गाड़ी के स्टैंडर्ड के हिसाब से वो उसको नहीं मानते। और अंकुर जी जो बता रहे थे आपको हेड ऑन कोलिजन जो बेसिकली जो सामने आमने सामने से जो टक्कर होती है वो ज़्यादातर विदेशों में इस तरीके से टक्कर होती है और जो उनकी स्पीड होती है वो सौ से एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटे रफ्तार से होती है, जबकि भारत में इस तरह की स्पीड नहीं होती है।
हाँ, मैं इसमें यही बात ऐड करना चाहूँगा। भारत में आमतौर पे देखा गया है कि एक आदमी की गाड़ी खड़ी है, सामने से तेज़ी से आ गई, उस तरह की टक्कर आती है। भारत आमतौर पे देखा गया है कि सड़क एक ही है लेकिन आ, आ, साइड से गाड़ी टकरा गई।
जी।
तो ऐसे हादसों की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है जहां गाड़ी साइड से टकराती है और एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि भारत में उस तरह से एक तो बाई लेन नहीं है और दो इस तरह की जो सड़कें हैं वो विदेशों में अलग है।
जी।
और दूसरी बात ये है कि कहीं ना कहीं देखिए भारत में अभी बहुत सारी कहीं ना कहीं चर्चित एक्सीडेंट भी हुए हैं।
बिल्कुल।
मैं हालांकि मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा किसी कंट्रोवर्सी की वजह से, लेकिन कहीं जिसमें काफ़ी बड़े लोगों की डेथ भी हुई है,
बिल्कुल। और बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ जिसे माना था सेफ्टी के हिसाब से बहुत बढ़िया होती है।
जिन्हें जिन्हें सेफ्टी के लिहाज से बड़ा माना जाता है, अब वो गाड़ियों में भी एक्सीडेंट होने के बाद अगर मृत्यु हो रही है तो कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं।
जी। जी।
दूसरा ये है कि ये जो नियम होंगे ये इम्पोर्टेड गाड़ियों पे भी लागू होंगे, ये नियम जो भारत में बनी कार होंगे उन पे भी लागू होंगे।
हम्म।
तो ये आने वाले वक्त में ये देखना होगा कि ये नियम अगर होंगे तो इनसे फीडबैक ऑटो कंपनीज़ को जाएगा, तो हमारी कारें यानी कि जो भारत में बनी कारें हैं भारत के रोड के हिसाब से ज़्यादा सेफ़ एंड सिक्योर होंगी।
और साथ में एक चीज़ और ऐड ऑन कर दूं मैं कि वही सिस्टम होगा, एक से लेके एक स्टार से लेके पाँच स्टार रेटिंग दी जाएगी, जिस वन स्टार का मतलब होगा बेहद ख़राब और फाइव स्टार का मतलब होगा बहुत ही बढ़िया। और जो सरकार जो है बेसिकली अपनी वेबसाइट पर डाल देगी, इसकी रेटिंग आप आसानी से चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही बिल्कुल कस्टमर पारदर्शिता आएगी सर इसमें।
और ये कस्टमर के लिए भी अच्छा होगा। हाँ, इससे अभी तो क्या है कि काफ़ी लोगों को मालूम नहीं कि ब्रिटेन की एजेंसी ने कितनी स्टार रेटिंग दी है सेफ्टी की।
जी।
तो अगली बार जब आप मारुति या हुंडई या किसी के शोरूम में जाएंगे तो वहाँ हो सकता है कि आपको जो सेफ्टी की रेटिंग है वो गाड़ी के ऊपर चिपकी मिले या आप खुद गूगल कर पाएँ, तो वो आसानी होगी आपके लिए कि मेरी कार कितनी सेफ़ है।
जी। बिल्कुल, और साथ में एक जानकारी और है कि इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जो एक अक्टूबर को होगा वो ख़ास तौर पर एम वन गाड़ियों पर ये नियम लागू होगा। एम वन गाड़ियाँ वो होती हैं जिसमें ड्राइवर समेत आठ लोग बैठते हैं। तो ये चर्चा कैसी लगी आपको, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बिजनेस से जुड़े हर एक अपडेट को बेहद आसान भाषा में समझने के लिए देखते रहिए बिजनेस टुडे बाज़ार। और हाँ, आपसे एक बार फिर से गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप ये कंटेंट शेयर कीजिए ताकि हर कोई इसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।